जय हिंद दोस्तों, सिद्धार्थ भैया के इस वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। कहीं जाके चेक करिए तो आपके नल में पानी आ रहा है, देखिए कहीं पीने का पानी आ रहा है या बर्तन धोने का पानी आ रहा है, और अगर आ रहा है तो आप बहुत सेफ हैं, सौभाग्यशाली मानिए, क्योंकि बेंगलोर में ऐसा कुछ नहीं है। बेंगलोर में पानी की किल्लत हो गई है। यार पानी इतना इंपॉर्टेंट रिसोर्स है, हम उसके बिना सोच ही नहीं सकते कि अपना जीवन कैसे व्यतीत करेंगे। लिटरली बता रहे हैं, पानी के बिना आप देखिए बूंद बूंद के लिए ये लोग तरस रहे हैं, बूंद बूंद के लिए एक एक मटके में कैसे भारी भारी भरकम पानी लेके लोग जा रहे हैं। बेंगलोर का जो वाटर क्राइसिस है, इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा। स्पेसिफिकली कावेरी वाटर का क्या क्राइसिस है, क्या सॉल्यूशन प्लान किया गया है, किस वजह से ये वाटर क्राइसिस आया है, ये सारी बातें हम इस वीडियो में करेंगे। बड़ा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को जरूर शेयर करिएगा, शेयर और अपने बैंगलोर में जो दोस्त यार रह रहे हैं उनके साथ भी कर दीजिएगा। और UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने एक क्वेश्चन भी पूछा है, वो क्वेश्चन का भी आंसर करिएगा। चलिए, अगर आपका कोई भी बैंगलोर या कर्नाटका में रह रहा होगा तो एक बार फोन करके उनसे हालचाल भी ले लीजिएगा। सिचुएशन थोड़ी सी गंभीर है, पूरे के पूरे बैंगलोर शहर में पानी की किल्लत आ पड़ी है। चाहे वो एक वीआईपी हो गया या नॉर्मल व्यक्ति हो गया। बेंगलोर वो शहर है जो कि IT hub of Bharat कहा जाता है, सिलिकॉन वैली ऑफ भारत कहा जाता है। इतने खूबसूरत जगह है, क्या वेदर, क्या मॉनसून है। विप्रो जैसी कंपनी, इंफोसिस जैसी कंपनी, इसरो का हेडक्वार्टर वहां पर है कर्नाटका में बेसिकली। सो मतलब क्या बताया जाए, इस तरीके की आपदा ऐसे शहर में आ गई है, क्यों आई है, जिक्र करेंगे हम आपको इसी वीडियो में। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कोई भी हो, चाहे वो एक आम आदमी हो या फिर कोई पढ़ा लिखा हो, आप देख सकते हैं ये बच्ची मेरे ख्याल से स्कूल से आ रही है और पानी मेरे ख्याल से ले रही है। इसमें से कोई भी नहीं बचा है। वहां के जो मिनिस्टर हैं, वहां के जो एमएलए हैं, वो भी, उनके घर में भी जो बोरिंग का पानी आता है वो भी खत्म हो चुका है। कहा यह जा रहा है कि बेंगलोर मतलब शहर में लगभग दस हजार से भी ज्यादा बोरवेल्स हैं, उसमें से तीन हजार सात सौ तक जो बोरवेल हैं वो पानी सूख चुका है, एकदम लो हो चुका है वाटर, और लगभग बारह सौ ऐसे बोरवेल्स हैं जिनका तो भाई मतलब पानी खत्म हो चुका है। सबसे ज्यादा जो अफेक्टेड एरिया है वो बेंगलोर में, वो उनके आउटस्कर्ट्स वाला एरिया है। जो लोग पहले बेंगलोर में रहते थे, उसके बाद जो बेंगलोर शहर डेवलप हुआ है आउटस्कर्ट्स वाला, उसमें ज्यादा प्रॉब्लम आ रही है। अब आइए डिटेल में चलते हैं कि आखिर क्या प्रॉब्लम है, क्यों प्रॉब्लम है। हर तरफ न्यूज में आया है Bangalore water crisis. Posh gated community ask residents to use disposable plate, wet wipes. कुछ गेटेड सोसाइटी में तो ओनर टेनेंट को बोल दिया है कि अगर ज्यादा पानी खर्च करोगे तुमको निकाल देंगे। कुछ इस तरीके की बातें हो रही हैं।
एक माँ जो कि बच्चों को खाना बनाने के लिए सुबह स्कूल भेजती है और खाना बनाने के लिए पहले एक घंटा पहले उठना पड़ता है कि भाई टैंकर का पानी आएगा तो उसके बाद हम जाके खाना बनाएंगे और बच्चों को स्कूल भेजेंगे। मतलब ये एक्स्ट्रा टाइम एक अलग से बर्डन प्रेशर हो गया है। लोकल्स का कहना है कि यहां पर विधायक आते हैं और आश्वासन देकर चले जाते हैं, लेकिन कोई भी अभी मामला सेट नहीं हो रहा है, कोई भी समझ नहीं रहा है हमारी इस दिक्कत को। कुछ गरीब लोग कहते हैं कि डेली का, ऐसे महीने का हमारा चार से पांच हजार रुपया खर्चा है, लेकिन पानी की इस किल्लत से एडिशनल हमें हजार बारह सौ रुपया खर्च करना पड़ रहा है। तो लिटरली जिसके पास पानी की समस्या होगी ना, वही समझ सकता है कि बेंगलोर में सिचुएशन क्या है। सोच के देखिए कि अगर आप खूब दौड़ के आए हैं और आपको पीने का पानी ना हो तो आपको कैसा लगेगा। आज बेंगलोर बूंद बूंद के लिए तरस रहा है। इस इमेज को देख सकते हैं, ये टैंकर है, ये कोई पुरानी इमेज नहीं है, ये अभी की इमेज है, ये तत्काल है। जब आप वीडियो देख रहे हैं तो कोई व्यक्ति टैंकर में पानी भर के अपने यहां ले जा रहा होगा। ये हालत है बेंगलुरु की। कहा यह भी जा रहा है कि इस सिचुएशन का फायदा कुछ माफिया लोग भी उठा रहे हैं। ये देखिए, Bengaluru fix water tank rates cracks down on mafia. कहा यह जाता है कि बेंगलोर की ये जो प्रॉब्लम वो आज से नहीं है, लगभग नौ दस सालों से है, लेकिन कोई कुछ ठोस नहीं कर पा रहा है, जिसकी वजह से एक, एक अपराध जन्म ले लिया है पानी का। वाटर टेररिज्म यहां पर हो रहा है, वाटर माफिया हो गए हैं कि भाई भैया के पास ज्यादा पानी है, उनको भैया को ज्यादा पैसा दें तो वो वहां से पानी निकल आएगा। अब लोग पानी के लिए माफिया गिरी कर रहे हैं। साथ ही में क्या हो रहा है भाई कि लगभग सरकार ने क्या कहा है कि 200 प्राइवेट टैंकर्स जो हैं वो डिप्लॉय किए गए हैं कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे, ताकि बेंगलोर सिटी तक पानी पहुंचाया जाए। डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर हैं बेंगलोर के, उन्होंने कहा है कि ये जो 200 प्राइवेट टैंकर्स हैं उनका एक सब्सिडाइज और स्टैंडर्ड रेट होगा, उसी रेट में ये पानी पहुंचाएंगे और किसी भी रेट में ये नहीं पहुंचाएंगे। और, और किसी से आपको लेना है तो आप लीजिए, लेकिन ये जो 200 प्राइवेट टैंकर्स हैं इनको बड़ा इंपॉर्टेंट। और ये कहां से इनको फंड दिया जाएगा? इनको फंड दिया जाएगा Bangalore water supply and sewerage. साथ ही में ये रेट चल रहा है वहां पे, आप कमेंट करके बताइएगा अगर आप बैंगलोर कर्नाटका में हैं तो क्या रेट ये सही है। ये न्यूज़पेपर से हमने निकाला है कि अगर पांच किलोमीटर के डिस्टेंस में अगर पानी भिजवाना है तो 6000 लीटर के टैंकर का कॉस्ट छह रुपए है और 8000 लीटर के टैंकर का कॉस्ट, अ, 8000 लीटर और 12000 वाले का कॉस्ट है 700 और 1000 रुपए। दीज रेट्स जो है वो जीएसटी के पहले हैं। डिस्टेंस 5 से 10 किलोमीटर अगर होता है, 6000 लीटर वाला टैंकर हो गया साढ़े सात सौ का, आठ हजार बारह वाला हो गया साढ़े आठ सौ, बारह सौ रुपए। ये हिसाब चल रहा है। अच्छा, एक और प्रॉब्लम है इसमें, जो पढ़े लिखे लोग हैं थोड़ा वो परेशान इस बात पे भी हैं कि आप पैसा ले जाइए बेंगलोर में भाई बहुत, मतलब पैसा बहुत बहुत ज्यादा, IT industry वहां पे है, लोग कह रहे हैं आप पैसा ले जाइए, हम पैसा दे देंगे, लेकिन क्या वो पानी शुद्ध होगा? क्या वो पानी क्वालिटी वाला होगा? वो हमारे बच्चे भी यूज करेंगे, हम भी यूज करेंगे, हेल्थ का क्या इंपैक्ट होगा उससे? ये एक अपने आप में सवालिया निशान खड़ा करता है। अब आइए एक इंपॉर्टेंट चीज जानते हैं जहां से हम सॉल्यूशन डेराइव करेंगे। सॉल्यूशन यहां से ये है दोस्तों कि आप में से बहुत कम लोगों को यह पता होगा कि बैंगलोर जिस जगह पर बना हुआ है या कर्नाटका जिस जगह पर है, वो जगह जो है वो सी लेवल से लगभग 900 मीटर ऊपर है। इसी वजह से ये अपने आप में आप कह सकते हैं ये बेन भी है और बून भी है। अब बेन और बून क्यों है? क्योंकि ये आप भारत का नक्शा देख ही रहे होंगे, ये हमारा पूरा पड़ता है कर्नाटका वाला एरिया। तो ये जो पूरा एरिया है ना, जिसको हम लेफ्ट हैंड साइड को वेस्टर्न घाट्स कहते हैं, सेंटर वाला जो प्लेटू वाला एरिया है, और ये है ईस्टर्न घाट जो कि डेल्टाज है, जहां पर सबसे ज्यादा उपजाऊ जमीन कही जाती है। तो बैंगलोर जो है वो जमीनी स्तर से, ठीक है, जो सी लेवल से 900 मीटर ऊपर है, ये वाला एरिया आप देख रहे हैं। इसके चैलेंजेस अपने आप होंगे। क्या होंगे? बेंगलोर शहर जो है वो 900 मीटर ऊपर, वेलोर 215, कोलार, ये कोलार वो माइंस है जहां पे आप केजीएफ वाली चीज देखते हैं, कोलार 840, फिर हसन इतना और सकलेशपुर इतना, कुद्रेमुख पीक इतना। सबसे ऊपर तो भैया ये है कुद्रेमुख पीक सबसे ऊपर है। यहां तक पानी पहुंचाना अपने आप में एक बहुत चैलेंजिंग काम है, ठीक है। अब आते हैं इस इमेज पे, ये बेंगलोर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का ये ये पूरा मैप दिखाया जा रहा है बेंगलोर वाटर सप्लाई का, ठीक है। मैं आपको भी बताऊंगा कि कावेरी रिवर की भी क्या प्रॉब्लम है, क्यों हो रहा है। तो ये एक मैप है बेंगलुरु का। बेंगलुरु के मैप में ये लाल वाला जो एरिया देख रहे हैं आप, ये सबसे ज्यादा टेंशन है यहाँ पे, मतलब कि सबसे ज्यादा स्ट्रेस है, सबसे ज्यादा वाटर को यूज किया जा रहा है, वाटर की जो यूज केस है, बहुत लोग हैं, ओवरक्राउडेड है, पॉपुलेशन है यहाँ पे। कावेरी इस साइड से बिल्कुल हमारे लेफ्ट से आता है, यहां से ओरिजिनेट होती है कर्नाटका से, और ये होते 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 चली जाती है तमिलनाडु होते हुए बे ऑफ बंगाल में। ये कुछ इस तरीके का। अब यहां से पानी को उठाना अपने आप में ही बहुत बड़ा चैलेंज है, इसीलिए आप देखेंगे बैंगलोर में हर जगह बोरवेल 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 लगे हुए हैं, और उन बोरवेल को लगभग 1800-1900 फीट नीचे पानी किया जाता है। बहुत होते हैं, 1800-1900 फीट बहुत होता है, ठीक है। तो इतना नीचे जाता था तब जाके पानी आता है। अब उसमें भी सिचुएशन ये है कि लोग 18-1800 फीट नीचे बोरिंग कर रहे हैं, फिर भी पानी नहीं आ रहा है। ये थोड़ी गंभीर समस्या लग रही है। अब इसको ऊपर ले आना ही थोड़ा चैलेंजिंग लगता है। अब आते हैं हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट कंक्लूजन पे कि भाई आखिर ये क्राइसिस आ कहां से रही है। क्राइसिस इस वजह से आ रही है दोस्तों कि बेंगलोर में जो पिछले कुछ सालों में बारिश की कमी हुई है, बारिश कहां पे, जो मॉनसून आता है लेकिन बारिश नहीं होती है, बिकॉज ऑफ सीवियर ड्रॉट, बारिश न होने की वजह से काफी सारे सूखा पड़ा हुआ है। There hasn't be enough rain which has caused water level in the Kaveri to drop. पानी न पड़ने की वजह से भी कावेरी रिवर का जो पानी है वो ड्रॉप हुआ है। और इसका दूसरा रीजन है, सिर्फ पानी न पड़ने की वजह से नहीं, वाटर टेंशन है। क्यों? वाटर स्ट्रेस है। क्यों? क्योंकि 2000, सन 2000 से लेके सन 2024 तक बैंगलोर जो है वो एकदम ऐसे फैला एनसीआर की तरह, और कंजम्पशन इतना ज्यादा हो गया, लोग पानी का यूज इतना ज्यादा कर रहे हैं इंडस्ट्रीज में, प्राइवेट सेक्टर में, गवर्नमेंट सेक्टर में, पर्सनल फैमिली में। लेकिन इस हिसाब से बैंगलोर डिजाइन हुआ ही नहीं था, क्योंकि पानी जो है वो इतना नीचे से होके ऊपर आ रहा है, तो वो फैसिलिटी डेवलप करनी बाकी थी। This shortage does not just affect the drinking water but also impact on irrigation. सिर्फ पानी पीने के लिए वाला नहीं, इरिगेशन के लिए जो एग्रीकल्चर जमीन है उनके लिए भी, और साथ में किसानों के लिए बड़ा महंगा पड़ रहा है ये पूरा का पूरा ये सिचुएशन चल रही है। तो सोच के देखिए, पानी न होने की वजह से अगर आपके एग्रीकल्चर पे इंपैक्ट पड़ गया तो फिर खाने के भी वांदे लग जाएंगे, लाले लग जाएंगे। बड़ा ही सेंसिटिव मामला है। एक वजह दूसरे वजह को जन्म दे सकती है। Borewells in Bengaluru are dying up because of the lack of rain in the recent month. ठीक है, रेन कौन सी? जो ईस्टर्न घाट वाला जो मामला है और नॉर्थ ईस्ट मानसून है। अच्छा, टॉपिक से हटके मैंने एक प्रश्न रखा है, हिस्ट्री का प्रश्न है, टेम्पल से रिलेटेड, क्योंकि टेम्पल टेम्पल इस बार खूब टेम्पल रन हुआ है। टेम्पल से रिलेटेड दो सवाल हैं, कमेंट करके बताइएगा इन दोनों में कौन से आंसर सही हैं। नीचे कमेंट सेक्शन में गूगल फॉर्म को फिल कर दीजिएगा मेंटोरशिप के लिए, और टेलीग्राम पे लिंक है, उस टेलीग्राम पे आप ज्वाइन करिए, इसका आंसर आपको मिल जाएगा कौन सा टेम्पल है। इन दोनों स्टेटमेंट को पॉज करके देख लीजिएगा। ठीक है, सवाल पढ़ लिया, अब आगे आते हैं। सरकार क्या कर रही है? तेजस्वी सूर्य आपको पता है बीजेपी के स्टॉलवर्ट लीडर हैं, बेंगलुरु से आते हैं। इनका कुछ सेवन पॉइंट एजेंडा है। इनका कहना यह है कि हमने भाई सरकार को ये नसीहत दी है कि आप सबसे पहले तो कावेरी का जो प्रोजेक्ट फेज फाइव है उसको कंप्लीट कराइए। दोस्तों फेज फाइव वो फेज है जो कि जल्द ही कंप्लीट होगा, अभी हम बात करेंगे उसके बारे में। फेज फाइव को कंप्लीट करवाइए, साथ ही में कुछ जियोलॉजिस्ट को ढूंढिए जो कि अच्छी जगह बताए जहां से बोरिंग हो। ठीक है, और भी कई सारी चीजें इन्होंने जिक्र की, लेकिन सरकार क्या कर रही है? सरकार का कहना है कि हम लोग मिल्क टैंकर्स को यूज कर रहे हैं, मतलब कर्नाटका मिल्क फेडरेशन अपने मिल्क टैंकर को यूज कर रही है पानी की डिलीवरी के लिए बेंगलुरु में। अच्छा जी, they will also take control of borewells in and around the city. अब ये लोग भी बोरवेल या तो खुदवाएंगे जिसमें पानी नहीं है उसमें चेक होगा क्यों नहीं पानी आ रहा है और कितना खोदें उसको, ठीक है। Chief minister D K Shivakumar discuss कर रहे हैं ये अपनी मीटिंग में और एजेंसी बुलाए हैं, बीबीएमपी ये पूरी वाटर बॉडीज को बुलाए हैं, पुलिस वालों को भी बुला चुके हैं। Owners of water tankers have until Thursday to register them with the government. जो भी ओनर्स हैं वाटर टैंकर को, वो सरकार के साथ रजिस्ट्रेशन चाहिए ही चाहिए, अदरवाइज वो अपनी मनमानी रेट लेंगे और लेते ही हैं, अभी भी रेट ले ही रहे हैं, ठीक है। सो ज्यादा टैंकर हैं भी नहीं और सरकार ने बोला है कि 200 टैंकर वो खुद प्राइवेट सब्सिडाइज रेट में चलेगा, ठीक। आइए अब आते हैं एक बड़े प्रोजेक्ट पे। बड़ा प्रोजेक्ट क्या कहता है कि 2024-2025 तक जो सिद्धारमैया की जो स्पीच थी बजट वाली, उनका कहना है कि कावेरी का फेज फाइव जो प्रोजेक्ट है वो इसी साल मई में डिलीवर हो जाएगा। लेकिन सिचुएशन तो अभी प्रॉब्लम आ रही है। अच्छा, होगा क्या कावेरी के पांचवें फेज को कंप्लीट होने से? होगा ये कि लगभग 110 लीटर पानी जो है वो डेली पीने को मिल जाएगा लगभग 12 लाख लोगों को। 12 लाख लोग जो कि रह रहे हैं उस विसिनिटी एरिया में। पूरी कॉस्ट आएगी लगभग 5550 करोड़ रुपए की। ये प्रोजेक्ट जो है मई में कंप्लीट होना है, लेकिन दिक्कत तो अभी हो रही है। Water shortage issue in the 110 villages added to BBMP in 2008 will be solved once the Kaveri 5 इतना। तो लगभग एक सौ अट्ठा, एक सौ दस गांव की पानी की समस्याओं को दूर करने के लिए प्रोजेक्ट 5 को स्टैब्लिश किया जा रहा है। लेकिन अभी सिचुएशन देखेंगे तो बड़ी टाइट है। थोड़ा सा इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। ये जो इमेज हमने लगाई थी, ये इमेज बताता है कि कैसे कावेरी वाटर का डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से कितने सारे पेंडिंग केसेस चल रहे हैं, इतना सारा, चाहे वो तमिलनाडु, कर्नाटका, केरला, पुडुचेरी में हो। इसका इतिहास भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। एक छोटा सा मैप के जरिए हमने आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये पूरा भारत का नीचे का साउथ इंडिया का मैप है। कावेरी नदी को मदर ऑफ रिवर्स कहा जाता था साउथ इंडिया में और गंगा ऑफ साउथ के नाम से भी जाना जाता था, क्योंकि कावेरी नदी इतने न्यूक्लिएटेड पॉपुलेशन के बीच से होते हुए जाती है और लोगों को इतना पानी देती है, इतना मतलब लोग कहते थे कि ये मदर है, ये माँ है, ये हमें भाई नदी माँ है एक तरीके से, कर्नाटका इनको कहता था, तमिलनाडु भी कहता था। लेकिन अब पानी सूख रहा है क्योंकि जनता बढ़ रही है, ओवर क्राउडिंग हो रही है, अर्बन पॉपुलेशन बढ़ रही है, इंडस्ट्रीज बढ़ रही हैं, ओवर एक्सेस ऑफ यूसेज हो रहा है पानी का, ठीक है। यहां से ये ओरिजिनेट होता है। कर्नाटका के एक डिस्ट्रिक्ट है जिसका नाम है कडुगु, कोडागू डिस्ट्रिक्ट, वेस्टर्न घाट से ये ओरिजिनेट होती है। ये एग्जाम में आपके आ भी सकता है कहां से ओरिजिनेट होती है। वेस्टर्न घाट से ओरिजिनेट होते हुए ये पूरा जाता है तमिलनाडु में और बे ऑफ बंगाल में ये जाके मिल जाती है, ठीक है। ये सवाल आ सकता है आपके एग्जाम में। अब एक दो मिनट तक आप ध्यान से देख लीजिए मुझे, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत कुछ लिखा हुआ है, लेकिन मैं आसान भाषा में आपको समझा दूंगा कि कावेरी पानी का डिस्प्यूट है क्या। इसका भी अंग्रेज ही कुछ करके गए थे। अब हुआ क्या था कि लगभग 18 फरवरी 1924 को Kaveri river water agreement sign हुआ था। किसके किसके बीच? मद्रास प्रेसिडेंसी, मैसूर प्रेसिडेंसी और प्रिंसली स्टेट उस टाइम पे त्रावंकोर और कोचीन था। तो अंग्रेजों ने कहा कि पूरे कावेरी का 75% जो यूटिलाइजेशन होगा पानी का वो मद्रास प्रेसिडेंसी में जाएगा, क्योंकि वो बहुत बड़ा था, पॉपुलेशन बड़ी थी। फिर मैसूर 23, फिर 2% जाएगा हमारा किसको? त्रावंकोर को। लेकिन अब हुआ यूं कि लगभग 1974 में कर्नाटका को यह लगा कि भाई ये रिवर तो ओरिजिनेट हमारे यहां से हो रही है, तो फिर हम ही क्यों ना इसका सबसे ज्यादा यूटिलाइज करें, क्यों हम तमिलनाडु को दें। उन्होंने बिना तमिलनाडु को बताए, बिना उनसे रजामंदी लिए, पूछे, सलाह लिए, इसका वाटर को डाइवर्ट कर दिया, इसके पानी को ये डाइवर्ट कर दिया, और जिसकी वजह से एक बहुत बड़ा इशू हो गया। इशू होने के बाद एक डिस्प्यूट ट्रिब्यूनल बैठी जिसका नाम था establishment of Kaveri water tribunal, जो कि इसके वाटर के डाइवर्जन से रिलेटेड ये पूरा ट्रिब्यूनल बैठ गया था। अब ये ट्रिब्यूनल 1990 में बैठा, धीरे धीरे मामला आगे बढ़ा। फाइनली 2007 में जो Cauvery water dispute था उसकी डिलीवरी बताई गई कि अब किस किस राज्यों को कितना कितना पानी मिलेगा। उसके बाद क्या हुआ, तमिलनाडु को अप्रोक्सीमेटली 404 मिलियन क्यूबिक फीट पानी मिलेगा, मतलब 1000 मिलियन क्यूबिक फीट पानी मिलेगा। टोटल जो इसकी अवेलेबिलिटी थी पानी की वो 740,000 मिलियन क्यूबिक फीट थी हर साल की। उसमें से तमिलनाडु को सबसे ज्यादा एलोकेट किया गया, फिर कर्नाटका को दो सौ चौरासी, फिर केरला को 30, पुडुचेरी को 7। अब ये हुआ, इसके होने के बाद डिक्लेरेशन साइन किया गया, declaration of Kaveri river as national asset. Supreme court ने कहा कि भाई कावेरी रिवर हमारी नेशनल एसेट है, ऐसे मत लूटिए आप लोग उसको, ध्यान से यूज करिए। सुप्रीम कोर्ट ने ये बात बोल दी, लोगों के दिल पे लग गई, सरकार ने इसका जबरदस्त पॉलिटिकल मूवमेंट बनाया और बन गया एक एजेंसी जिसका नाम है Kaveri water management authority and the Kaveri water regulation committee. तो ये जो आप पूरा देख रहे हैं, जो पूरी कावेरी की जो मैनेजमेंट आज के डेट में चल रही है, वो सुप्रीम कोर्ट के इस शानदार टिप्पणी पर भाषण पे आई थी और फिर इसको पॉलिटिसाइज कर दिया गया। तो अब एक ऑर्गेनाइज्ड कमेटी बन चुकी है कावेरी वाटर के रेगुलेशन से। ये था पूरा का पूरा मुद्दा, आई थिंक आपको समझ में आया होगा। आप अब सिविल सर्विसेज एग्जाम के लिए इसको तो ले ही लें, क्योंकि ये है टेस्ट सीरीज मॉक टेस्ट 2024 के जो प्रीलिम्स है उसमें आपके पास इतना बड़ा डिब्बा घर तक पहुंचेगा। मुझे पता है आप टीयर 2 टीयर 3 शहर में, छोटे शहर में आप रह रहे हैं, रिसोर्सेज कम है, तो नीचे आप जाएं, कमेंट सेक्शन में गूगल फॉर्म को फिल करें और जय हिंद 17S कोड लगा सकते हैं इस बॉक्स को मंगाने के लिए। 35 जीएस के टेस्ट होंगे, 10 सीसैट के होंगे, 5 रिवीजन होंगे और, और क्या, और क्या चाहिए, अच्छा आंसर शीट भी होंगे, ओएमआर शीट भी होगी। तो कमेंट करके नीचे गूगल फॉर्म को फिल करिए, टेलीग्राम पे आइए, जिक्र होगा, और अड्डा की ऐप को डाउनलोड करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।